कल बिग बॉस के घर का माहौल बहुत गर्म रहा आपको बता दें कि कल की हाइलाइट के बारे में उससे पहले आपको बताते हैं कि खेसारी लाल यादो, रश्मी देशाई, देवुलीना, पराग छाबडा ये सब एक गुड बना लिये हैं जी हाँ खेसारी लाल यादो के दोस्तों की संख्या की बात करें तो खेसारी लाल यादो के दोस्त अब बढ़ते जा रहे हैं लेकिन वहीं सिधार सुकला से खेसारी लाल यादो की दुश्मनी की बात करें तो वो बिलकुल भी खत्म नहीं हुई है और बलकी उससे जादा उनके बीच करवा हटाती जा रही है वैसे सिधार सुकला अमोमन घर के हर एक सदस्य से लड़ते हैं कल तो हधी हो गई कल घर में शेफाली और हिमानसी के बीच कैप्टन सीक का चुला हुआ जिसमें शेफाली जीत गई और फिर उसके बार शेफाली ने सभी को उनका कारेशवा लेकिन इसी कारेशवा अपने के बीच में सिधार सुकला और रश्मी देशाई के बीच जम कर लड़ाई हूँ और ये लड़ाई इतने हद तक पहुँच गई गर के बारे सदसे एक तरफ थे सिधार सुकला अकेले उनसे लड़ रहे थे। सिधार सुकला ने यहां सारी हदे पार करते हुए सबी को ये तक कह दिया कि तुम बारों से मेरा कुछ लेना देना नहीं है और मेरे तरफ आने की कोई कोशिश मत करना यहां तो सब ठीक था। जैसे ही बीच में पारश छाबडा आ जाते हैं और जैसे ही पारश छाबडा लड़ाई में आते हैं सिधार सुकला उन्हें टुला कहके बुलाते हैं यानि कि आप कह सकते हैं कि लड़ाई के मामले में सिधार सुकला ने विग बॉस के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं कोई ऐसा नहीं है जिसे वो जगडाने करते सिवाए असीम को छोड़ कर सिधार्थ की सभी से ठन चुकी है फिर वो चाहे खेसारी लाल यादो ही क्यों न हो खिसारी लाल यादो से तो सिधार सुकला मतलब तक नहीं रखते क्योंकि उन्हें पता है कि उन्हें इट का जवाब पत्थर से ही मिलने वाला है लेकिन सिधार्थ के बारे में खिसारी अपनी अलग राये रखते हैं सिधार्थ के बारे में खिसारी का कहना है कि वो घर के सीनियर मेंबर है और उन्हें घर के लोगों के बारे में जादा जानकारी है और अभी तक उन्हें सिधार्थ से जादा इंटरेक्शन नहीं किया है तो ये ये भी नहीं कह सकते कि सिधार्थ इतने बुरे हैं लेकिन सिधा सिधार्थ से जड़प के बाद खिसारी लाल यादो ये नहीं चाहते कि उनका नाम कहीं से भी खराब हो लोग उन्हें कहें कि सिधार्थ के बाद एक और घर में एक ऐसा बंदा आ गया है जो जगडा ही करता है इसलिए खिसारी बड़े नाप तोल के गेम खेल रहे है बुच झाल झाल झाल